नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, कौटिल्य क्लासेस में आपका स्वागत है। और आज एक महत्वपूर्ण सूचना है। कल रात का ट्वीट आया था तो बच्चों ने रात को भी काफ़ी मैसेज किए थे। आज मॉर्निंग में मैं टेक्निकल इस चैनल पर क्लास ले रहा था रेलवे की, तभी बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर ये टेक्निकल हेल्पर की भर्ती का क्या मामला है। तो आज हम इस वीडियो के जरिए टेक्निकल हेल्पर की भर्ती का मामला भी देखेंगे और इसके अलावा आपकी जितनी भी इसके इर्द गिर्द जानकारी थी उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो पूरा मामले को समझ लेते हैं। एक्चुअल में क्या है कि नागौर पर नागौर गए हुए हैं ऊर्जा मंत्री हीरालाल नागर, तो उन्होंने वहां पर प्रेस वार्ता की होगी। तो प्रेस वार्ता के अंतर्गत उन्होंने बोला है कि विद्युत विभाग में ग्यारह सौ पदों पर भर्ती होगी और भर्ती में इन्होंने यह कहा कनिष्ठ अभियंता, टेक्नीशियन सहित अन्य रिक्त पदों पर है। अब देखो, एक तो जूनियर इंजीनियर भी इसमें है, टेक्निकल हेल्पर वाले भी, उसका नाम टेक्नीशियन हो गए, वो भी इसी में, और अन्य रिक्त पद भी इसी में। तो एक तो यहाँ से ये मतलब हो गया कि पदों की संख्या काफी कम हो गई है और ये इतने कम पद हैं तो ये इतने कम पद तो कोई मतलब खतरनाक ही मामला है, कोई अच्छी बात तो है नहीं। जबकि उम्मीद हमेशा ये की जाती है कि पदों की संख्या ज़्यादा हो। पहले एक दो हज़ार अठारह में चौबीस सौ पदों पर आई थी, पंद्रह सौ बारह पदों पर आई थी दो हज़ार बाईस के अंतर्गत भर्ती, और उसके बाद में दो हज़ार चौबीस के अंदर यदि ग्यारह सौ के अंदर भी ये सब कुछ शामिल है तो मिलजुल के कितना होगा, पाँच सौ, छह सौ, सात सौ पद आ जाएंगे। इतने सात सौ में मुश्किल बता रहा हूँ, पाँच सौ, छह सौ के आसपास टेक्नीशियन के पद बचेंगे। अब इनमें भी दस से बीस परसेंट चले जाते हैं एक्स सर्विसमैन को, और वो फिर बैकलॉग में चले जाते हैं, तो पदों की संख्या ये बहुत ही कम है, पहली बात। दूसरी बात है कि जो विद्युत विभाग के अंतर्गत भर्ती हो, शिक्षा विभाग के अंतर्गत हो, राजस्थान में जितने भी मंत्री अलग-अलग जगह जा रहे हैं तो यही कह रहे हैं भर्ती आ रही है। अभी आपने तीन चार बार सुन लिया होगा रीट के बारे में, शिक्षक के बारे में सुन लिया होगा कि उनकी भर्ती आ रही है, लेकिन उनकी भर्ती आई नहीं। मुख्यमंत्री जी ने भी बजट से पहले कई बार कहा था बहुत भर्ती आएगी, फिर उन्होंने कहा हर महीने नई भर्ती जारी करेंगे और ये चार लाख वैकेंसी लेंगे, पांच लाख वैकेंसी लेंगे, आपने सब सुना होगा। लेकिन जमीनी हकीकत यह है कि वैकेंसियां ऐसी जारी हुई नहीं। वो बजट को पास हुए काफी टाइम हो गया है और इसके बाद में हर महीने वैकेंसी जारी हो रही है, तो हर महीने कौन सी वैकेंसी जारी हो रही है, कहाँ हो रही है, राजस्थान में कोई फॉर्म भरे तो किसका भरे। आरएस की जरूर जारी हुई है एक वैकेंसी, अभी अभी आरएस में तो कौन सारे आरएस के भरेंगे। तो जो उम्मीद की जा रही थी काफी सारी वैकेंसी आएगी, उसके ज्यादा उसकी बजाय यहाँ पर बयान ज्यादा है। आप विद्युत विभाग के देखोगे तो पहले आठ सौ कुछ पदों पर स्वीकृति के बारे में बात चल रही थी, अब उन्होंने ग्यारह सौ पदों के बारे में बात की थी। ये बयान ज्यादा है और भर्ती की काम की सूचना कम हो गई है।
एक जलदाय विभाग के बारे में चर्चा चल रही है कि काफी टाइम से जलदाय विभाग में आएगी, फिर वो कह रहे हैं वो प्राइवेट वालों को लेंगे, फिर कहा वापस आएगी। अभी एक बार और कहा कि वैकेंसी जलदाय विभाग काफी बड़ी आने वाली है। बीच में एक और मुद्दा चल गया कि आईटीआई को नहीं लेंगे, टेंथ को लेंगे। एक्चुअल में क्या है कि लगभग तीस साल हो गए आईटीआई टेक्निकल की कोई जलदाय विभाग में वैकेंसी हुई नहीं है। इनको नियम बनाने पड़ेंगे तब जाके वैकेंसी जारी होगी। तो अभी वो पूरी प्रक्रिया अधीन मामला है, प्रक्रिया पूरी हुई नहीं है और इसके बीच में केवल ये जो चल रहे हैं बयान चल रहे हैं। तो इसलिए आप इसको इतनी ज़्यादा ऑथेंटिक मानते हैं तो बात ठीक है कि वैकेंसी जारी होने का ये कह रहे हैं वैकेंसी जारी होगी, लेकिन एक बात तो ये है कि ये वैकेंसी जारी हो रही तो पदों की संख्या भी बहुत कम है। ये रियल बात है, पदों की संख्या काफ़ी ज़्यादा कम है। मैं सभी को पढ़ाता हूँ, चाहे बी एस पी एस एल तैयारी करो, M P T O, technical helper और रेलवे सभी एग्जाम वालों को पढ़ा रहा हूँ। हरियाणा लाइनमैन जितने भी स्टेट के हैं सबको ऑनलाइन तो वो सबको यहीं से कोटली से पढ़ रहे हैं, ऑफलाइन तो भी सब जितने भी यहाँ पर ऑफलाइन आते हैं ऑफलाइन भी पढ़ाते हैं। लेकिन एक्चुअल में देखा जाए तो इतने कम पदों की संख्या में सिलेक्शन लेना बहुत टेढ़ी खीर और बहुत भारी मामला हो जाता है, बहुत ज़्यादा टिपिकल मामला हो जाता है, क्योंकि ये पद बहुत ही कम है। दूसरी बात है कि यह कहने आज लगे हैं टालम टोल टालम टोल करते हुए भर्ती को काफी देरी तक खींच देते हैं, तुरंत भर्ती जारी करते नहीं है। अब मैं उन सभी बच्चों को जो भी तैयारी करना चाहते हैं और जो तैयारी करते हैं उनको मैं अपनी तरफ से एक राय दे देता हूं और वो राय को ध्यान से सुन लीजिएगा। मैंने यहाँ पर यह देखा कि भाई पढ़ने वाले बच्चे हैं तीन कैटेगरी में। एक तो जो रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, जो रेलवे की तैयारी कर रहे हैं वो अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखें, वो इधर उधर डाइवर्ट होने की आवश्यकता है नहीं। आप एलपी की कर रहे हैं तो एलपी में पहले सीबीटी वन होगा, फिर सीबीटी टू होगा, टू के अंदर इलेक्ट्रीशियन आप पढ़ेंगे। बेसिकली 35% नंबर लाना अनिवार्य होता है, तो वैसे आप पढ़ रहे हैं ऑलरेडी तो अच्छी बात है। फिर आप आईटीआई वाले बच्चे टेक्नीशियन पढ़ रहे हैं और जेई है जो डिप्लोमा वाले पढ़ रहे हैं, और ग्रुप डी के अंदर अब की बार आईटीआई वालों के ही फॉर्म भराए जाएंगे, तो ग्रुप डी के अंदर आईटीआई वाले हैं ग्रुप डी में, तो ग्रुप डी का अक्टूबर में नोटिफिकेशन जारी होगा। तो जो रेलवे की कर रहे हैं वो रेलवे की करने दो, उसी हिसाब से आप तैयारी करो, इधर उधर डाइवर्ट होने की कोई आवश्यकता नहीं। आप जो पढ़ रहे हो ठीक पढ़ रहे हो, यदि ये टेक्निकल हेल्पर की भर्ती आएगी तो अभी आप बाजी मार सकते हैं, क्योंकि एलपी के अंदर आप इलेक्ट्रीशियन पढ़ रहे हैं, उतनी इलेक्ट्रीशियन का मतलब बेसिक समझ आपको क्रिएट हो गई है। और एक बार जब इलेक्ट्रीशियन में बेसिक समझ क्रिएट हो जाती है, फिर दो तीन महीने के अंदर अंदर आप एडवांस तक पूरी गहराई तक पढ़ सकते हैं। बेसिक क्रिएट होने में महीना से डेढ़ महीने का टाइम लगता है, वो अलग से लगता है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कॉलेज गए नहीं होते हैं, इसलिए उनको बेसिक्स अंडरस्टैंडिंग क्रिएट होनी जरूरी है। तो एक ये बच्चे वो तो डाइवर्ट नहीं हो, जो पढ़ रहे हो ठीक पढ़ रहे हो। दूसरे प्रकार के बच्चे हैं जो जूनियर इंस्ट्रक्टर की तैयारी कर रहे हैं, वो वैसे भी डाइवर्ट होने वाले नहीं है, क्योंकि जूनियर इंस्ट्रक्टर के सीआईटीएस वाले बच्चे दे रहे हैं, तो वो अभ्यर्थी एकदम सेफ हैं।
तीसरा, जो डेडिकेटेडली technical helper के बारे में सोच रहे हैं उन विद्यार्थियों को मेरी पर्सनल सलाह है पढ़ाई के रूप में, ध्यान से देख लो, और वो वही सबसे ज्यादा इस वीडियो को देख रहे होंगे तो वो पर्सनल सलाह है कि देखो कि टेक्निकल हेल्पर की आज बारे में बात कही है, वैकेंसी एक माह बाद है, दो महीना बाद है, छह माह बाद है, इसमें कभी कोई फिक्स नहीं होता है। मैंने बहुत सारी वैकेंसियों के बारे में देखा है तो फिक्स नहीं होता है। तो टेक्निकल हेल्पर के बारे में सोचने वाले बच्चों को एक ही चीज कहना चाहूंगा, आप अपनी इलेक्ट्रीशियन को मजबूत कर लीजिएगा, आप अपनी इलेक्ट्रीशियन को मजबूत कर लीजिएगा। आपके पास बुक्स है तो बुक्स के माध्यम से, ऑनलाइन कोर्स है तो ऑनलाइन कोर्स के माध्यम से, ऑफलाइन कोर्स है तो ऑफलाइन कोर्स के माध्यम से, और स्टडी मटेरियल है और आप लाइब्रेरी ज्वाइन करके पढ़ना चाहते हो उसके माध्यम से, जैसा भी है आप इस इलेक्ट्रीशियन को मजबूत करने पर फोकस कीजिएगा। ऐसा नहीं है कि बीच में आप कि भाई थोड़ी मैथ आएगी, थोड़ी साइंस आएगी, राजस्थान जी के उसके हिसाब से तैयारी करें, नहीं, आप पर्टिकुलर इलेक्ट्रीशियन के हिसाब से तैयारी करें, पूरी इलेक्ट्रीशियन का निचोड़ निकाल के पढ़ें, इससे आपको दो तीन प्रकार का फायदा होगा। बीच बीच में ISRO, BARC, DRDO, NPCL, NCL, NFL, NVS, इनकी वैकेंसी आती रहती है, और इनकी वैकेंसी आती रहती है ना, उन वैकेंसियों के अंतर्गत मुख्य रूप से ज्यादातर जो सब्जेक्ट आता है वो इलेक्ट्रीशियन आता है। यदि आपका इलेक्ट्रीशियन मजबूत है तो बार्क में भी आप ठीक है, डीआरडीओ में ठीक है, इसरो में ठीक है और टेक्निकल हेल्पर में भी ठीक है, सभी में ठीक है। तो आपको एक ही निवेदन है, आप अपनी इलेक्ट्रीशियन मजबूत कीजिए। वैकेंसी जिस दिन आएगी उस दिन फॉर्म भरना ही है और उसके हिसाब से पढ़ना ही है, और उसके हिसाब से पढ़ोगे तो इलेक्ट्रीशियन तो आपके आएगी आएगी। तो आप एक ही कमर कस लो, इलेक्ट्रीशियन को मजबूत कर लो। बाकी कोई भी वैकेंसी हो, चाहे BARC, ISRO, DRDO, technical helper, चाहे टीजी टू, कोई भी वैकेंसी हो, आप सब में अपना झंडा गाड़ सकते हैं यदि आपका सब्जेक्ट मजबूत होगा। सब्जेक्ट मजबूत होना बहुत ज्यादा जरूरी है। और जैसे ना इसमें पदों की संख्या 500-600 के आसपास बन रही है, तो कई बार तो 300, 300, 400, 400 तो बार्क में भी पद आते हैं। इस प्रकार के इसरो में कभी कई बार अच्छे पद आते हैं, कई बार डीआरडीओ में अच्छे पद आते हैं, तो वहां पर भी आप अपना कंपटीशन लड़ सकते हैं। सेम कंपटीशन यहां होता है, कट ऑफ जितनी परसेंटेज यहां जाती है उतनी यहां जाती है। तो आप इन सभी का कॉमन रूप से समग्र तैयारी करते हैं तो एक ही चीज के ऊपर फोकस करो, इलेक्ट्रीशियन, और अन्य चीज पर किसी पर डाइवर्ट मत हो। वैकेंसी जिस दिन भी आएगी आप आराम से पढ़ेंगे, मेहनत करेंगे, झंडा गाड़ देंगे, लेकिन आपका सब्जेक्ट मजबूत है तो ही झंडा गाड़ा जाएगा, तभी मंजिल मिलेगी। इलेक्ट्रीशियन को आप मजबूत रखो, जो भी आपने जैसा पढ़ा है या जैसा पढ़ना चाहते हैं, इलेक्ट्रीशियन के ऊपर पूर्णतः फोकस हो जाओ। ये बच्चे रेलवे वाले रेलवे पर ही रहो, इधर उधर डाइवर्ट होने की आवश्यकता नहीं, जब आएगी तब देख लेंगे।
और ये वैसे भी डाइवर्ट नहीं होंगे, ये तो बड़ा फिक्स है, स्थिर वाले हैं। तो ये जानकारी है, जानकारी के अनुसार पदों की संख्या काफी कम है, इतनी पदों की संख्या कम और अनिश्चितता के वैकेंसी कितने महीने बाद आएगी, इस कंडीशन में आपको सलाह यही है कि आप रेलवे वाले रेलवे पर फोकस करो और टेक्निकल हेल्पर के बारे में जो पर्टिकुलर सोच रहे हैं कि मैं तो टेक्निकल हेल्पर रेलवे अपना कोई लेना कोई देना, वो सोच रहे हैं, तो वो इलेक्ट्रीशियन को अपना मजबूत कर कर को इन किसी भी भर्ती के अंतर्गत काम आ जाती है। कई बच्चों को गाइडेंस नहीं होते, वो तो कहता है नहीं सर मैं तो एक फिक्स टेक्निकल हेल्पर तो टेक्निकल हेल्पर, ऐसा नहीं है बच्चे। बार्क में, इसरो में, डीआरडीओ में और सारे पीएसयू में तनख्वाह टेक्निकल हेल्पर से दुगुनी तिगुनी मिलती है, जाके पता करो। और इन टेक्निकल हेल्पर से सब ये जॉब अच्छी होती है, तो आपको थोड़ा ज्यादा पढ़ना पड़ेगा और ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, इसमें आप सीट निकाल सकते हैं। जितनी अनिश्चित वैकेंसी इसकी है उतनी इनकी है, बीच बीच में कोई ना कोई वैकेंसी आती रहती है। कई बार वैकेंसी पदों की संख्या अच्छी आती है, कईयों में कई बार तो आ जाती है पाँच दस पंद्रह पद आ जाते हैं, कई बार चार सौ चार सौ पद आ जाते हैं, दोनों प्रकार की कंडीशन है, ठीक है ना। तो मेहनत करो और ये वाले बच्चे इलेक्ट्रीशियन को अपना मजबूत करो, इसी पर फोकस करो। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के साथ, धन्यवाद, thank you.